हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डॉक्टर सुरभि की प्रेगनेंसी टिप्स। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि प्रेगनेंसी के दौरान कई लेडीज़ में जो एब्डोमेन में यानी कि पेट के ऊपर एक डार्क ब्राउन कलर की लाइन अपीयर हो जाती है बीचों बीच, ये लाइन क्या होती है, क्यों होती है, इसमें कोई चिंता की बात है क्या, बेबी या मदर के लिए कुछ हार्मफुल इंडिकेशंस इसके होते हैं कि नहीं है, ये सारी बातें आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। प्रेगनेंसी के दौरान आपकी बॉडी में कई सारे चेंजेस आते हैं, नोजिया वॉमिटिंग तो आप जानते ही हैं, लेकिन आज इस वीडियो में मैं पर्टिकुलरली बात कर रही हूँ स्किन में जो चेंजेस आते हैं प्रेगनेंसी की वजह से उनकी। तो बहुत ही अर्ली प्रेगनेंसी में जब नया नया कंसेप्शन होता है तभी थोड़े दिनों में ही ब्रेस्ट में चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। ब्रेस्ट की स्किन में जो निपल्स के अराउंड जो एरियोला होता है, राउंडेड पोर्शन जो होता है, वो और ज़्यादा डार्क होने लग जाता है और ज़्यादा लार्ज होने लग जाता है। इस तरीके के चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं ब्रेस्ट्स में भी। इसके अलावा और भी स्किन में काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं प्रेगनेंसी के दौरान। एक तो फेस पे कई लेडीज़ के बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा पिगमेंटेशन हो जाता है, डार्क ब्राउन कलर के पैचेस या स्पॉट्स अपीयर हो जाते हैं फेस के ऊपर। इसको जनरली मास्क ऑफ प्रेगनेंसी भी कहा जाता है। इसके अलावा कई लेडीज़ में एब्डोमेन के ऊपर यानी कि पेट में एक डार्क ब्राउन रंग की धारी या लाइन जो है वो अपीयर हो जाती है। इस लाइन को Linea Nigra कहा जाता है। अब प्रश्न ये उठता है कि ये जो लाइन है क्या ये किसी एबनॉर्मेलिटी को इंडिकेट करती है, क्या कोई प्रॉब्लम है प्रेगनेंसी में जिसकी वजह से ये लाइन अपीयर होती है? तो देखिए इसका सीधा सा आंसर है नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। प्रेगनेंसी के दौरान जो नॉर्मल फिजियोलॉजिकल चेंजेस होते हैं बॉडी में बेबी को सपोर्ट करने के लिए, उन्हीं कारणों से ये जो पिगमेंटेशन होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि फेस पे भी होता है, उसके अलावा पेट में जो ये सीधी सी लाइन अपीयर होती है, इसमें भी कोई हार्मफुल अंडरलाइंग कॉज नहीं होता है। इसके अलावा आप लोगों ने देखा होगा कि प्रेगनेंसी के दौरान जैसे जैसे आपका एब्डोमेन बड़ा होता है, बेबी ग्रो करता है, तो आपके एब्डोमेन की स्किन जो है वो स्ट्रेच करने लग जाती है, जिसकी वजह से स्ट्रेच मार्क्स भी अपीयर हो जाते हैं। और ये जो Linea Nigra नाम की जो लाइन होती है जो मैंने आपको बताई, ये भी जनरली सेकेंड ट्राइमेस्टर में यानी कि प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही के बाद जनरली अपीयर होती है। ऐसा नहीं है कि ये लाइन हर लेडी में अपीयर होगी, लेकिन हाँ किसी किसी में अपीयर होती है और वहाँ पे किसी भी एबनॉर्मेलिटी को इंडिकेट नहीं करती है। अब प्रश्न ये उठता है कि तो फिर ये लाइन जो है ये अपीयर होती क्यों है प्रेगनेंसी के दौरान? प्रेगनेंसी के दौरान क्या होता है कि आपके बेबी की ग्रोथ को सपोर्ट करने के लिए ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन नाम के जो हार्मोन्स होते हैं उनकी मात्रा आपकी बॉडी में बढ़ जाती है। अब इसकी वजह से क्या होता है, कुछ सेल्स होते हैं जिनको कि मेलानोसाइट्स कहा जाता है।
ये सेल्स जो होते हैं ये मेलानिन नाम के पिगमेंट को प्रोड्यूस करते हैं। मेलानिन वही पिगमेंट होता है जो किसी की स्किन को डार्क बनाता है या जिसकी कमी की वजह से किसी की स्किन लाइटर कलर की होती है, फेयर ज़्यादा होती है स्किन। तो जिनकी स्किन में मेलानिन का जो कॉन्सेंट्रेशन होता है वो ज़्यादा होता है, मात्रा ज़्यादा होती है, उनकी स्किन जनरली थोड़ी डार्क होती है। और जिनकी स्किन में मेलानिन पिगमेंट जो होता है वो कम मात्रा में होता है, वहाँ पे स्किन जो होती है वो लाइट होती है, थोड़ी और फेयर साइड में होती है। तो क्या होता है प्रेगनेंसी के दौरान ये जो मेलानोसाइट्स होते हैं ये ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन की एक्सेस अमाउंट की वजह से स्टिमुलेट हो जाते हैं और ज़्यादा मेलानिन जो है स्किन में वो प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से जिसको कि मास्क ऑफ प्रेगनेंसी बोला जाता है, या, यानी कि स्किन में क्लोएज्मा, फ्रेकल्स वगैरह ये सब ज़्यादा हो जाते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, डार्क ब्राउन पैचेस अपीयर होते हैं, तो ये मेलानिन की एक्सेस की वजह से ही होते हैं। इसके अलावा जो Linea Nigra होती है, जो लाइन अपीयर होती है एब्डोमेन या पेट के बीचों बीच, वो भी मेलानिन की एक्सेस की वजह से दिखाई पड़ती है। बात कर लेते हैं कि डिलीवरी के बाद इस लाइन का क्या होता है। जनरली जब बेबी डिलीवर हो जाता है तो उसके बाद ये जो लाइन है वो धीरे-धीरे फेड होने लगती है, यानी कि हल्की होके थोड़ा गायब होने लगती है। लेकिन किसी-किसी महिला में हो सकता है कि ये लाइन जो है पूरी तरीके से गायब ना हो पाए। तो ऐसे में अदरवाइज तो कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होती है, लेकिन जो लेडीज़ जनरली साड़ी पहनती है उनको थोड़ी कॉन्शियसनेस होती है आ, इस लाइन को लेकर। तो ऐसे केस में आप अपने डर्मेटोलॉजिस्ट यानी कि स्किन स्पेशलिस्ट से मिल सकते हैं और वो आपको यहाँ पे आ, कुछ स्किन ब्लीचिंग क्रीम्स प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, जिसको कि अप्लाई करने से जो इसका फेड होने का प्रोसेस होता है वो थोड़ा जल्दी हो सकता है और हेल्प मिलती है लाइन को फेड कराने में। आ, तो इस तरीके से आप ये क्रीम्स यूज़ कर सकते हैं। लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान या फिर स्पेशली जब आप ब्रेस्ट फीड करा रहे हैं बेबी को, तो ऐसे में इस, इस क्रीम को या ऐसी क्रीम्स को यूज़ करना रिकमेंडेड नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे वो मे बी बेबी को कुछ हार्म पहुँचा सकता है। इसके अलावा दूसरी टिप जो आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये जो, जो भी मेलानिन की वजह से डिस्कलरेशन होता है, ये जनरली जब सन एक्सपोजर होता है यानी कि धूप में जाने से ऐसे जो पैचेस होते हैं वो और डार्क हो जाते हैं। तो ऐसे में आप जब भी बाहर निकलें धूप में तो फेस पर ज़रूर सनस्क्रीन आप अप्लाई करके निकलिए अगर आपके फेस में इस तरीके की डार्क पैचेस अपीयर हुए हैं तो। इसके अलावा अगर आप कुर्ता वगैरह पहनती हैं तो आ, पेट में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर आप साड़ी पहनती हैं तो उस कंडीशन में आपका पेट भी जो है वो धूप के लिए एक्सपोज्ड हो जाता है, तो आपकी जो लाइन है Linea Nigra वो डार्क हो सकती है।
तो ऐसे में अगर आप बाहर निकल रही हैं धूप में तो उस कंडीशन में कोई अच्छी सनस्क्रीन जो है वो आप अपने पेट पर भी स्पेशली लाइन के ऊपर अप्लाई कर लीजिए, तो इससे लाइन ज़्यादा डार्क नहीं होगी क्योंकि धूप में ये और डार्क हो जाती है। तो इस तरीके से Linea Nigra कोई हार्मफुल चीज़ नहीं होती है, नॉर्मल चेंज है स्किन का प्रेगनेंसी के दौरान और इसमें कोई चिंता की बात नहीं होती है। इसके अलावा अगर आप स्ट्रेच मार्क्स को लेके कंसर्न हैं आप आ, क्योंकि देखिए एब्डोमेन का साइज़ बढ़ता है तो स्किन स्ट्रेच होती है, उसकी वजह से वहाँ पे स्ट्रेच मार्क्स फॉर्म हो जाते हैं। तो अगर आप स्ट्रेच मार्क्स के लिए कंसर्न हैं तो अपने एब्डोमेन पे आप जहाँ पे ज़्यादा खिंचाव हो रहा है वहाँ पे आप ऑलिव ऑयल यानी कि जिसको जैतून का तेल भी कहा जाता है उसको रब कर सकती हैं, मसाज कर सकती हैं एब्डोमेन को, तो उसमें आपको स्ट्रेच मार्क्स की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा नहीं होगी। तो होपफुली आज का ये वीडियो आपको कुछ अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।